दोस्तों ldc की नई भर्ती आ गई है तो चलिए इस नई भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देख लीजिए। पहले के जैसा अब नहीं रहा है, बहुत कुछ बदल गया है। तो कैसे क्या सिलेक्शन होगा, इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप करेंगे, योग्यता, चयन प्रक्रिया, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। सबसे जो बड़ा बदलाव हुआ है दोस्तों syllabus और पैटर्न में, तो नया syllabus और पैटर्न क्या कुछ है, चलिए सभी चीज़ों के बारे में देखिए। तो ये रहा दोस्तों आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन। यहाँ पर आप भर्ती के बारे में देख सकते हैं, अभी कुछ ही देर पहले नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पर देखिएगा combined higher secondary ten plus two level examination 2022, इसी को शॉर्ट में सी एच एस एल कहा जाता है। इसमें जो है बारहवीं लेवल पर जो भी पोस्ट है सभी पोस्ट को इसमें शामिल किया गया है। यहाँ पर आप देखिएगा इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, तो 6 दिसंबर यानी आज से ही फॉर्म भराना शुरू है। लास्ट डेट है 4 जनवरी 2023। तो ऑनलाइन पेमेंट का डेट रखा गया है 5 जनवरी। चालान के माध्यम से, बैंक के माध्यम से आप 6 जनवरी तक पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद फॉर्म में किसी प्रकार का त्रुटि हो जाता है तो 9 जनवरी से लेकर के 10 जनवरी तक आप सुधार कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों को सभी चीज़ों के बारे में डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं, खास करके syllabus को लेकर, salary कितना क्या मिलता है, तो सभी चीज़ों के बारे में आप संपूर्ण जानकारी देख लीजिए। एक ही वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाला है। इसके बाद देखिएगा टीयर वन एग्जामिनेशन यानी प्रारंभिक परीक्षा, तो टीयर वन एग्जामिनेशन जो है फरवरी मार्च 2023 में ली जाएगी। तो फरवरी लास्ट से शुरू किया जाएगा, मार्च तक चलेगा, नहीं तो मार्च में इस परीक्षा को ली जाएगी। और यहाँ पर देखिएगा टीयर टू, तो पहले के जैसा अब नहीं रहा है। पहले जो होता था डिस्क्रिप्टिव, अब इसमें बदलाव हो गया है। Tier two computer based examination यानी सी बी टी एग्जाम ही लिया जाएगा। और चलिए अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, पे स्केल के बारे में देखिएगा, यानी यहाँ से आपको salary के बारे में पता चल जाएगा। तो ldc का जो पोस्ट है और जे एस ए का जो पोस्ट है, ये लेवल टू का जॉब है, तो उन्नीस हज़ार नौ सौ बेसिक salary है। इसमें हाउस रेंट, महंगाई भत्ता और जो भी सुविधाएं गवर्नमेंट की ओर से दी जाती है, सभी चीज़ें जुड़ने के बाद लगभग आपको इसमें तीस हज़ार salary मिलने वाला है जब आप ज्वाइन कीजिएगा। इसके बाद देखिएगा डाटा एंट्री ऑपरेटर, तो लेवल चार का जॉब है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक salary है, तो इसमें लगभग आपको सैंतीस अड़तीस हज़ार salary मिलने वाला है जब आप ज्वाइन कीजिएगा। लेवल पाँच में इससे भी अधिक मिलेगा डाटा एंट्री ऑपरेटर का, फिर लेवल फोर का यहाँ पर सीट है। तो यहाँ पर देखिएगा ग्रेड ए ग्रेड इस तरह से करके दिया हुआ है, तो सीटों की संख्या जो है लेवल फोर लेवल फाइव में कम रहता है, ज़्यादा सीट आपको देखने को मिलेगा लेवल टू से संबंधित। और टोटल सीटों की संख्या के बारे में देखिएगा यहाँ पर तो पैंतालीस सौ वैकेंसी है। इसमें एक चीज़ और आप ढूंढ रहे होंगे कि पोस्टल असिस्टेंट वैकेंसी का क्या हुआ, जो पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड था पिछली बार तो था, तो ये दोस्तों अब ssc chsl में जुट गया है, उसका qualification चेंज होकर के ग्रेजुएशन हो गया है, इसलिए इसमें से इसको हटा दिया गया, अब सी जी एल में ये जुट गया। इस बार देखिएगा सी जी एल में बहुत अधिक भर्ती रहने का कारण यही था। तो पैंतालीस सौ अभी वैकेंसी है, इसमें सीटों की संख्या और भी बढ़ सकती है।
रिजर्वेशन का लाभ आपको केंद्र सरकार के अनुसार मिलने वाला है। अब चलिए अन्य चीज़ों के बारे में आप देखिए, फिर आपको सभी चीज़ों को लेकर क्लियर होने वाला है। age limit देखिएगा तो age limit जो मांगा जा रहा है एक जनवरी 2022 से, मिनिमम एज जो होना चाहिए एक जनवरी 2022 को 18 साल कंप्लीट हो गया है, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद अधिकतम उम्र की बात करें तो अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो सैंतीस साल, अगर आप ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी में तीन साल का छूट हो जाता है, तो सत्ताईस प्लस तीन यानी आप तीस तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको ओबीसी प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा, तभी उम्र में छूट मिलेगा। अगर आप एस सी एस टी से आते हैं तो पाँच साल का उम्र में छूट होता है, तो सत्ताईस प्लस पाँच बत्तीस साल तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बारे में यहाँ पर एस सी एस टी में देखिएगा तो पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया हुआ है। इसके बाद ओबीसी में तीन साल का और यहाँ पर दिव्यांग अभ्यर्थियों से संबंधित एक्स सर्विसमैन से संबंधित है यहाँ पर दिया हुआ है। और चलिए अन्य चीज़ों के बारे में आप देखिए तो कास्ट सर्टिफिकेट ये सब चीज़ें जो होना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट में होना चाहिए। यह जो है ssc की भर्ती है तो इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट का मांगा जाता है, केंद्र सरकार के अनुसार होना चाहिए। और अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, इसके बाद exam pattern ये सब चीज़ें हैं। तो यहाँ पर है qualification, एजुकेशनल qualification, तो ये जो होना चाहिए चार जनवरी 2023, यानी फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तक अगर आप बारहवीं पास हो जाते हैं, आपका बारहवीं का रिजल्ट आ जाता है, तो इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। यहाँ पर सभी पोस्ट के लिए बारहवीं ही मांगा गया है। और अन्य चीज़ों के बारे में आप देखिए, फिर और क्लियर हो जाएगा आपको। फॉर्म कैसे फिलअप करना है तो ssc का ऑफिशियल साइट से आपको form Fill up करना है। एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपये रखा गया है। ये सिर्फ पुरुष अभ्यर्थियों के लिए, अगर आप किसी भी कैटेगरी से महिला है तो कोई भी फ़ी नहीं लगेगा। अगर आप दिव्यांग अभ्यर्थी एक्स सर्विसमैन है तो कोई भी फ़ी आपको नहीं देना है। साथ ही S C S T category में भी पुरुष महिला दोनों के लिए फ़ी में छूट है। इसके बाद और अन्य चीज़ों के बारे में देखिएगा, करेक्शन आप कर सकते हैं। सेंटर आप अपने पसंद के अनुसार तीन सेंटर चूज कर सकते हैं। यहाँ पर सभी राज्यों में इसका सेंटर बनाया गया है। इसके बाद अब चलिए यहाँ से स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में देखिए, ये आपके लिए जानना जरूरी है। तो परीक्षा जो है दोस्तों दो चरणों में है, टीयर वन टीयर टू। इस बार क्या हुआ है कि यहाँ पर मेंस लागू हो गया, जिस तरह से ssc chsl में है, तो इसका पैटर्न क्या कुछ है देखिए। पहले क्या होता था, डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होता था 100 नंबर का टीयर टू में, अब ये हट गया है, अब डिस्क्रिप्टिव आपको नहीं देना पड़ेगा। तो परीक्षा एक से अधिक चरणों में ली जाएगी, इसके लिए नॉर्मलाइजेशन भी किया जाएगा और आंसर की जारी होगा। किसी प्रकार का त्रुटि होता है तो एक सौ रुपया आप पेमेंट करके इसमें सुधार ये सब चीज़ें ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। सबसे पहले टीयर वन के बारे में देखिए तो टीयर वन में इंग्लिश लैंग्वेज से 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा, मार्क्स 50, यानी एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है। जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग में 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ हो गया 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स, जनरल अवेयरनेस 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स। तो इस परीक्षा में टोटल पहले प्रारंभिक जो परीक्षा है टीयर वन टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। मार्क्स की बात करें टोटल 200 मार्क्स का परीक्षा 60 मिनट यानी एक घंटे की ये परीक्षा है।
इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो टीयर वन जो है ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रखा गया है 0.5 मार्क्स। इसका मतलब हुआ कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत कीजिएगा तो एक आपका सही का मार्क्स कट हो जाएगा। तो दो मार्क्स, एक क्वेश्चन सही होने पर दो मार्क्स मिलता है, अगर गलत होता है तो 0.5 मार्क्स काटा जाएगा। तो इस तरह से आप निकालिएगा तो वन बाय फोर, तो SSC एग्जाम में वन बाय फोर ही निगेटिव मार्किंग रखा गया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर scheme of tier two examination के बारे में, तो यहाँ पर इसको आपको अच्छे से समझना है। तो ये दोस्तों ssc chsl की तरह हो गया है। सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा सेशन वन एग्जाम है। इस सेशन वन में आपको दो घंटा पंद्रह मिनट का टाइम मिलने वाला है। तो जब आप कंप्यूटर पर बैठिएगा दो घंटा पंद्रह मिनट का आपको कुल समय मिल रहा है। एक घंटे के लिए यहाँ पर एक एक सेशन है। तो सबसे पहला सेशन का यहाँ पर ये जो है इससे संबंधित क्वेश्चन खुलेगा सेक्शन वन का। सेक्शन वन में मैथमेटिक्स है तीस क्वेश्चन और मॉड्यूल टू में रीजनिंग से संबंधित आपसे तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। यानी अब सेम सीजीएल एग्जाम की तरह हो गया, मैथ से तीस क्वेश्चन और रीजनिंग से तीस क्वेश्चन, टोटल साठ क्वेश्चन। एक क्वेश्चन है तीन मार्क्स का, टोटल एक सौ अस्सी मार्क्स का ये एग्जाम हो गया। इस एग्जाम के लिए टोटल आपको एक घंटा का साठ मिनट का समय मिलने वाला है। तो ये जैसे ही सेशन कंप्लीट होगा इसके बाद सेक्शन टू यहाँ पर दूसरा जो है इसमें आप आ जाइएगा। तो सेक्शन टू में देखिएगा यहाँ पर तो रीजनिंग यहाँ पर जो रखा गया इंग्लिश रखा गया और जीके रखा गया है। तो इंग्लिश से संबंधित चालीस क्वेश्चन पूछा जाएगा और जीके से संबंधित बीस क्वेश्चन। तो यहाँ भी साठ क्वेश्चन और यहाँ भी साठ क्वेश्चन है, यानी सेक्शन वन में साठ क्वेश्चन है मैथ और रीजनिंग से संबंधित, सेक्शन टू में इंग्लिश से चालीस और जीके से बीस, तो साठ यहाँ पर भी क्वेश्चन हो गया। इसके लिए भी आपको एक घंटा एक घंटा समय मिलने वाला है, यानी टोटल इसमें एक घंटा हो गया, एक घंटा, तो दो घंटा आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया, पंद्रह मिनट बचता है। तो इस पंद्रह मिनट में आपसे फिर सेक्शन थ्री से कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये सिर्फ क्वालिफाई है, इसका मार्क्स मेरिट में नहीं जुड़ता है। कंप्यूटर नॉलेज से संबंधित पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन है तीन मार्क्स का, टोटल पैंतालीस हो गया। तो यानी आपका जो मेरिट बनने वाला है दोस्तों यहाँ पर सेक्शन वन में मैथ रीजनिंग हो गया, तो मैथ रीजनिंग से तीस तीस साठ क्वेश्चन और साठ तिया एक सौ अस्सी हो गया। इसके बाद सेक्शन टू में इंग्लिश हो गया और जीके, तो यहाँ पर चालीस और बीस साठ हो गया, साठ तिया एक सौ अस्सी, तो तीन सौ साठ मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनने वाला है। इन सभी चीज़ों के बारे में आगे बताया गया, आगे और आपको क्लियर हो जाएगा। और कंप्यूटर नॉलेज ये क्वालिफाई है। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा टाइपिंग टेस्ट है, तो टाइपिंग टेस्ट रखा गया, तो इसके लिए पंद्रह बीस मिनट ये जो भी समय दिया गया है इस अकॉर्डिंग होगा। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर सेक्शन वन में तो मैथमेटिक्स आ गया, रीजनिंग आ गया जो कि शुरू में आप देख लिए। सेक्शन टू में इंग्लिश आ गया, जनरल अवेयरनेस आ गया, सेक्शन थ्री में computer knowledge test, skill test आ गया। तो ये दोनों जो है क्वालिफाई है, यानी आपका मेरिट यहाँ तक जो सब्जेक्ट है इसी सब्जेक्ट के आधार पर बनने वाला है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो है All section of tier two जो यहाँ पर रखा गया है, क्वालिफाई आपको हर सेक्शन में होना ज़रूरी है। मेरिट कैसे क्या बनेगा तो इन सभी चीज़ों के बारे में आगे बताया गया है, तो आगे चलिए आप देखिए, फिर आपको सारा कुछ क्लियर होने वाला है। फॉर्म भरते समय आपको पोस्ट प्रेफरेंस भी देना है। यहाँ पर syllabus के बारे में, टीयर वन के बारे में, तो जो पहले के अनुसार था वही है इंग्लिश में, रीजनिंग में syllabus, और इसके बाद क्वांटिटिव एप्टीट्यूड मैथ में, तो मैथ में देखिएगा दोस्तों यहाँ पर त्रिकोणमिति, ज्यामिति, ये सब सभी टॉपिक आ गए, यानी एरिथमेटिक प्लस एडवांस मैथ दोनों आपसे पूछा जाएगा। जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। टीयर टू, तो टीयर टू में भी मैथ का वही syllabus है जो कि टीयर वन में यानी प्रारंभिक परीक्षा में है। सभी टॉपिक का नाम यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर रीजनिंग का भी देखिएगा तो पूरे टॉपिक है, इंग्लिश में भी इसी तरह से दिया हुआ है, और जनरल अवेयरनेस जीके में भी इसी तरह से history, polity, geography, economics, physics, chemistry, biology, और इसके बाद हो गया करेंट अफेयर्स। मॉड्यूल यहाँ पर देखिएगा कंप्यूटर बेसिक, तो कंप्यूटर से रिलेटेड पूछा जाएगा, ये सिर्फ क्वालिफाई है, इसमें आपको अच्छा मार्क्स लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद और अन्य चीज़ों के बारे में आप देखिए तो जब आप एग्जाम देने जाइएगा तो उस समय आपको एक आईडी प्रूफ मांगा जाएगा जो कि आपको लेकर जाना है। पोस्ट प्रेफरेंस फॉर्म भरते इसमें आपको देना पड़ेगा और पोस्ट प्रेफरेंस जिस अकॉर्डिंग आपको मार्क्स आएगा उस अकॉर्डिंग आपको मिलने वाला है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय टेंथ ट्वेल्थ जाति प्रमाण पत्र, यानी अगर आप एनसीएल बनाना पड़ेगा, अगर आप ओबीसी से आते हैं तो ये सब चीज़ें आपको देना पड़ेगा, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र। मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में देखिएगा तो यहाँ पर आपको अच्छे से समझना है। तो यहाँ पर दोस्तों मिनिमम का कंडीशन तीस प्रतिशत है, लेकिन इतना पर आपका सिलेक्शन होगा नहीं, लगभग सत्तर प्रतिशत आपको मार्क्स लाना पड़ेगा तब जाकर आपका सिलेक्शन होने वाला है, इससे अधिक पर ही आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर देखिएगा तो कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा टीयर टू एग्जामिनेशन के लिए, टीयर वन एग्जामिनेशन में मार्क्स के आधार पर, और इसके बाद नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के आधार पर। मेरिट कैसे क्या बनेगा तो टीयर टू देखिएगा तो सभी कैंडिडेट को पास होना ज़रूरी है, ये सिर्फ क्वालिफाई ही नहीं है, आगे बताया गया है मेरिट के बारे में, यानी क्वालिफाई होना ज़रूरी है टीयर टू एग्जामिनेशन में। और यहाँ पर देखिएगा सेक्शन वन और सेक्शन टू टीयर टू का एग्जामिनेशन का जो है इसी में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनने वाला है। इसके बाद और चीज़ों के बारे में बताया गया है आगे। merit list के बारे में यहाँ पर बताया गया, merit list will be prepared on the basis of overall performance of candidate in tier two examination only, यानी टीयर वन एग्जाम जो है सिर्फ क्वालिफाई रह गया है। क्वालिफाई का ये मतलब हुआ कि आपको मेंस के लिए पीटी में अच्छा मार्क्स लाइए, मेंस के लिए आप शॉर्ट लिस्टेड होइएगा, फिर मेंस एग्जाम होगा, और मेरिट जो बनने वाला आपका मेंस एग्जाम में मार्क्स के आधार पर ही, तो मेंस एग्जाम में यहाँ पर देखिएगा टीयर टू एग्जामिनेशन के आधार पर ही मेरिट बनेगा।
इसमें कौन कौन सा सेक्शन जुटेगा, merit list will be prepare. यहाँ पर देखिएगा section one, section second, tier two examination का। सेक्शन थर्ड जो था ये क्वालिफाई सेक्शन है, यानी इसमें आपको अच्छा मार्क्स लाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको सेक्शन वन और सेक्शन टू में अच्छा मार्क्स लाना है। सेक्शन वन सेक्शन टू का अर्थ ये हो गया कि मैथ से जो तीस क्वेश्चन था उसमें अच्छा मार्क्स लाइए, रीजनिंग से तीस क्वेश्चन था उसमें अच्छा मार्क्स लाइए, और इंग्लिश से चालीस क्वेश्चन है, जीके से बीस क्वेश्चन है, इसी में अच्छा मार्क्स के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यहाँ से दोस्तों आपको सारा कुछ क्लियर समझ में आ गया कैसे क्या सिलेक्शन होगा और मेरिट आपका पोस्ट प्रेफरेंस में मार्क्स के आधार पर बनने वाला है। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। अगर दो कैंडिडेट का मार्क्स समान होता है तो इस कंडीशन में सेक्शन वन टीयर टू का मार्क्स देखा जाएगा, ये भी समान हो जाएगा, डेट ऑफ बर्थ देखा जाएगा, ये भी समान हो जाएगा, नाम का अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर देखा जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आपको एक ही वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिल गया, इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप करेंगे, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, इसमें मेरिट किस प्रकार से बनेगा, syllabus क्या कुछ है, एग्जाम का पैटर्न क्या कुछ है। तो अब पहले जैसा कुछ भी नहीं रहा है। इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देख लीजिए, फिर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगा और कोई भी आपका डाउट बाकी नहीं रहेगा। तो फॉर्म जो है आज ही से शुरू हो गया है, चार जनवरी लास्ट डेट है, तो लास्ट डेट से पहले आप सभी form Fill up कर लीजिएगा। लास्ट समय वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं करता है, तो इसलिए आप सभी को समय रहते form Fill up कर लेना है।